Hello friends, Adhishthatri kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसे लड्डू की रेसिपी जो सेहत से भरपूर है, स्वाद से भी भरपूर है और जिनको बनाना बहुत ही आसान होता है। हालांकि इन लड्डुओं को सभी अपने घरों में ज़रूर बनाते हैं, लेकिन मैं इनको कैसे बनाती हूँ वो रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए बनाते हैं आज गोंद के लड्डू। बहुत ही आसान है इनको बनाना और बहुत ही स्वादिष्ट भी लगते हैं ये। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले ली है मैंने कढ़ाई और उसमें एक कटोरी काजू ऐड कर दिए हैं। इसमें मैं बहुत सारे मेवे ऐड करने वाली हूँ। मैंने यहाँ पर लिया है काजू, बादाम, अखरोट, पिस्ता, गोंद, मखाने और नारियल। तो चलिए जल्दी से इनको फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं भून लूँगी काजू। यहाँ पर मैंने एक कटोरी काजू लिया है जिसको मैंने स्लो गैस पर भून लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी बादाम और इनको भी स्लो गैस पर भून लूँगी। बादाम भून चुका है, इसकी ये पहचान होती है कि इसके अंदर ऐसे बीच में क्रैक आ जाता है। मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरीके से जब इसके अंदर ऐसे क्रैक आ जाएगा तो समझिएगा बादाम हमारा भून चुका है। अब मैं इसको भी एक प्लेट में सेपरेट कर लूँगी। यहाँ पर जितने भी ड्राई फ्रूट्स मैंने लिए हैं उनका मेजरमेंट ये है कि मैंने सभी को लगभग एक छोटी कटोरी लिया है। तो देखिए अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है अखरोट और इनको भी मैं स्लो गैस पर लगभग पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। कोई भी ड्राई फ्रूट आप तेज़ आंच में मत भूनिएगा वरना ये कड़वे हो जाएंगे। तो देखिए इसके बाद अब बारी आती है पिस्ता की, और पिस्ता भी इसी तरीके से फटाफट से मैंने भून लिया है। आप एक बात का ध्यान और रखिएगा कि जब भी आप ड्राई फ्रूट्स को भूनें तो उसके लिए घी पहले बहुत कम इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि जब भी हम ड्राई फ्रूट्स को भूनते हैं तो घी में थोड़ा सा कलर का बदलाव आ जाता है, घी का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है, तो उसका हम इस्तेमाल बाद में नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए देखिए पहले मैंने बहुत थोड़ा सा घी इस्तेमाल किया है जिसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स को भूना था, और उसके बाद देखिए जब मैंने गोंद और मखाने भूने हैं तो मैंने घी को चेंज कर लिया है। आपको नज़र भी आ रहा होगा कि जब मैंने गोंद को इसमें भूना है तो घी को मैंने चेंज कर लिया है। अब गोंद तो हमारा भून चुका है, मैंने इसको भी अलग से प्लेट में निकाल कर रख लिया है। इसके बाद अब मैं यहाँ पर देखिए किशमिश को भून लूँगी। किशमिश जब हम भूनते हैं तो देखिए पहले ये थोड़ी सी बैलून की तरह फूल जाती है, लेकिन बाद में ये ठीक हो जाएगी, वापस से श्रिंक भी हो जाती है। हो सके तो आप इन लड्डुओं में किशमिश ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब बारी आती है मखानों की। यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी मखाने इसमें ऐड किए हैं। लगभग दस मिनट के लिए मैंने यहाँ पर मखानों को धीमी आंच पर रोस्ट कर लिया था। आप भी जब मखानों को रोस्ट करें तो कम से कम दस मिनट के लिए इन्हें धीमी आंच पर रोस्ट कीजिएगा। ऐसा करने से ये लंबे समय तक कुरकुरे रहते हैं। तो देखिए अब बारी आती है नारियल की। यहाँ पर मैंने जो गोला होता है सूखे वाला उसको कस लिया था। यहाँ पर आधा गोला मैंने कद्दूकस किया है और जब मैंने इसको भूना है तो कोई घी इसमें ऐड नहीं किया है, क्योंकि गोले में पहले से ही बहुत ऑयल रहता है, इसलिए देखिए मैंने इसको ड्राई रोस्ट ही कर लिया है। इसको मैं अलग से एक प्लेट में निकाल लेती हूँ।
तो देखिए सारे मेवे अच्छी तरह से मैंने भून लिए हैं और जब ये ठंडे हो जाएंगे तो मैं इनको एक चॉपर में दरदरा पीस लूँगी। जब भी आप इन मेवों को पीसें तो आपको भी यही ध्यान रखना है कि इनको बहुत ज़्यादा बारीक मत कीजिएगा। अगर आप इनको ज़्यादा बारीक पीस देंगे तो लड्डू के अंदर जो हमने ये नट्स डाले हैं इनका हमें पता नहीं चलेगा। तो देखिए आप इसको इतना मोटा पीस लीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं। अब यहाँ पर ली है मैंने एक कढ़ाई और उसमें दो कटोरी के करीब देसी घी ऐड कर दिया है। जब घी मेल्ट हो जाएगा तो मैं इसमें ऐड कर दूंगी आटा। यहाँ पर मैंने एक बड़ी कटोरी भर करके आटा लिया है। इसके साथ ही मैंने इसमें ऐड कर दी है लगभग आधा छोटा कटोरी सूजी। सूजी ऐड करने से इन लड्डू का जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बूस्टअप हो जाएगा। अब इस आटे को जब हमें भूनना है तो हमें गैस को रखना है बिल्कुल स्लो। बिल्कुल भी आंच को आप तेज़ मत कीजिएगा। अगर आप इसको तेज़ आंच में भूनेंगे तो ये जल सकता है और लड्डू का टेस्ट बिगड़ जाएगा। तो बिल्कुल धीमी आंच पर आप इस आटे को भून लीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने इसमें थोड़े से मगज़ ऐड कर दिए हैं। इन लड्डू में मगज़ का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने मगज़ भी ऐड किए हैं। अब इनको मैंने मिक्स कर लिया है और इसके बाद देखिए मैं इसमें किशमिश ऐड कर दूंगी। किशमिश को भी मैंने इस आटे में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब बारी आती है ड्राई फ्रूट्स की, जिनको मैंने पीस करके रखा हुआ है, वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं और साथ ही साथ नारियल को भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पर मुझे इसमें घी की थोड़ी कमी लग रही है तो मैंने इसमें एक कटोरी भर के घी और ऐड कर दिया है। अच्छे से इसको मैं मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद देखिए अब ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको चूल्हे से उतार लूँगी और जब तक ये ठंडा नहीं हो जाता हम वेट करेंगे। जब तक ये ठंडा होता है तब तक मैं देखिए यहाँ पर डेढ़ कप बूरा लूँगी और इसको मैं छान लूँगी। बूरे को छान लेना ज़रूरी होता है क्योंकि इसमें देखिए इस तरीके से कुछ गांठें बनी रहती हैं, वो जब हम लड्डू में इसको मिक्स कर देते हैं अगर बिना छाने तो वो अच्छा नहीं लगता है खाने में। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसकी सारी गांठों को फोड़ लिया है और वापस से इसको छानने के बाद देखिए कितने अच्छे से बूरा हमारा लग रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। अब मैंने ली है यहाँ पर एक परात और जो मैंने मटेरियल तैयार करके रखा है इसको मैं परात में ऐड कर लूँगी। पूरी तरह से ये ठंडा हो चुका है और इसमें मैंने ये छाना हुआ बूरा भी ऐड कर दिया है। यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास बूरा नहीं है तो आप चीनी को पीस लीजिएगा और इसमें ऐड कर लीजिएगा। तो चलिए बूरा इसमें अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब बूरा इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो अब हम बनाएंगे इसके लड्डू। आप भी इन लड्डू को ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में और इन सर्दियों में तो इसको बनाकर खाना भी चाहिए क्योंकि सेहत से भरपूर होते हैं और हमें सर्दी से भी बचाते हैं। तो देखिए एक एक करके मैंने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप भी इन लड्डू को प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा और कैसे बने मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ आप इन्हें अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। तो देखिए सारे लड्डू बनकर तैयार हो चुके हैं। देखने में जितने सुंदर हैं खाने में उतने ही टेस्टी बने हैं। तो इन सर्दियों में आप ज़रूर बनाएं इन लड्डुओं को। तो मिलते हैं जल्दी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए have a nice day friend.